नमस्कार, मैं privesh pandey और आप देख रहे हैं crime tak. हमारे साथ chirag gothi और दीपिका हैं। आज हम जिस टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं वो है HyperSexual disorder। ये आपने कुछ लोगों ने सुना होगा, कुछ लोगों के लिए पहली बार है। तो मैं इस ये बताने से पहले मैं केस के बारे में आपको बताना चाहूँगा। गुजरात से एक ऐसा मामला सामने आया है जिसमें एक 90 साल के बूढ़े आदमी ने अपनी पत्नी से इतनी ज़्यादा यौन इच्छा की, मतलब इतने बार सेक्स करने की मांग कर दी कि पत्नी ने परेशान होकर, 80 साल की जो उनकी बूढ़ी पत्नी है वो परेशान होकर उन्होंने पुलिस को कंप्लेन कर दी इस बात की कि इन्होंने मुझे परेशान कर दिया है बार बार सेक्स की इच्छा मांग के, और मेरा मन नहीं होता, मैं बीमार हूँ फिर भी। तो इसे लेकर अब चर्चा का विषय बन गया है कि इस मतलब Hypersexual disorder जिसे लोग समझ नहीं पा रहे हैं और जिस पर लोग बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये क्या है, ये लोगों की मतलब लोग इसे समझ पा रहे हैं या नहीं ठीक से? चिराग जी, इस पे आपको
ये बेसिकली जो मुझे लगता है ये एक सेक्स एजुकेशन से जुड़ा मामला है और ये बड़ा ही गंभीर मामला है। ये इसलिए गंभीर है क्योंकि अगर ये डिसऑर्डर किसी को हो जाए तो आप यकीन मानिए आप रेप तक पहुँच जाएँगे और आपके ऊपर मुकदमा हो जाएगा, आपको जेल हो सकती है। जितने भी केसेस इस तरह के होते हैं, जो लोग इस तरह की हरकतें करते हैं, वो आप यकीन मानिए वो Hypersexual disorder के ही शिकार होते हैं। क्योंकि अगर कोई बच्चा कर रहा है या तो उसको सेक्स नहीं मिला, एक बहुत अ, ऐसा आदमी कर रहा है जिसको बहुत ज़्यादा इच्छाएँ हैं, कई लोगों की कम इच्छाएँ हैं, और इन्हीं इच्छाओं की वजह से मुझे जो लगता है, जो मेरा असेसमेंट कहता है कि अ, वो क्राइम की तरफ बढ़ता है और इस तरह की घटनाओं को अंजाम देता है। बहुत ही अजीब सी घटना थी जो हम जो पढ़ रहे थे, गुजरात की घटना है, व-, वडोदरा में घटना हुई है जिसमें एक महिला ने 181 हेल्पलाइन नंबर जो है उस पर फ़ोन किया। बुजुर्ग महिला थी, उन्होंने कहा कि, अ, उनके पति को Hypersexual disease है, वो बार-बार उनसे सेक्स करने के लिए कहते हैं, अ, वो बीमार हैं, वो हिल नहीं पाती हैं, लेकिन फिर भी उनके पति की इच्छाएँ पूरी नहीं होती। और ऑब्वियसली, अ, ये बड़ी अजीब सी चीज़ है और काउंसलिंग भी की जा रही है ऐसे में उनकी, और ये कोशिश की जा रही है कि उनको समझाया जाए।
बिल्कुल चिराग,
लेकिन सवाल ये उठता है कि ये एक इतना भयानक डिजीज़ है, यकीन मानिए व्यूअर्स, ये हम लोग, आ, एक डेली लाइफ की अगर बात करें तो लोग कहते हैं यार क्या फालतू का टॉपिक ले लिया, क्या डिस्कशन है यार, ये क्या मेंटालिटी है। आपकी जो आईज होती है ना वो बहुत कुछ बोलती है।
बिल्कुल।
यानी कि अगर आपने कुछ ऐसी चीज़ देख ली, अ, मतलब आपने कोई, अ, मूवी देख ली, कोई
मैं आपको क्लियर वर्ड में, आपने अगर पॉर्न वीडियोस देख लिया तो आपके, आपके, आप अगर पॉर्न वीडियोस रेगुलर देख रहे हो तो आपके माइंड पे वो ऐसा इम्पैक्ट क्रिएट कर रहे हैं कि आपको एक तरह से आप साइकोलॉजी, मतलब आप उस पर डिपेंडेंट हो जाते हो कि मेरी सेटिस्फैक्शन का ज़रिया बस यही है।
हम्म, हम्म, हम्म,
तब उस समय आपका माइंड आप पे कंट्रोल नहीं करता। जैसे कि दीपिका बता रही थी हमें थोड़ी देर पहले कि Hypersexual disorder की वजह से बहुत सारे केसेस आ रहे हैं जो साइबर क्राइम में ब्लैकमेलिंग के लिए यूज़ कर रहे हैं।
हम्म,
मतलब जिन्हें नीड है, कुछ उनकी इच्छाएँ बढ़ रही हैं और उसके चलते वो क्राइम में फंस जा रहे हैं।
सही बात है।
तो ऐसा कोई केस
दीपिका ये बताइए, और प्लस ये भी बताइए कि जो आपने पढ़ा इसके बारे में, क्या एग्जैक्टली डिजीज़ है और कैसे इससे छुटकारा पाया जा सकता है।
पहले अ, मैं मतलब Hypersexuality disease, इसमें क्या होता है कि लोग में ना अर्ज होती है कि आप सेक्स करें, आप पॉर्न वीडियोस देखें, कैस किसी भी तरह से तरह से आप ऐसा सेक्सुअल रिलेशन किसी से बनाएँ, वो चाहे वर्चुअली हो या फिजिकली हो। तो अ, और हाँ, इसमें ये भी, ये सिर्फ इतना नहीं है कि सिर्फ मर्दों में पाया जाता है, थर्टी परसेंट मेन है जिनमें ये अर्जेस होती हैं, ट्वेंटी परसेंट वुमेन भी हैं जिनके अंदर ये अर्जेस होती हैं। अब इससे रिलेटेड केस क्या हुआ था कि इंदौर का ही एक केस था जिसमें अ, एक बुज़ुर्ग व्यक्ति थे जिन्होंने एक मैट्रिमोनियल साइट पर एक महिला के संपर्क में आए। वो बहुत अकेला फील कर रहे थे या उनका जो भी रीज़न रहा होगा, वो उनके संपर्क में आए, उनका रिलेशन थोड़ा आगे बढ़ा, उन्होंने वीडियो कॉल्स की। वीडियो कॉल्स में अब क्या, अब ये देखिए कि ये कहाँ क्राइम को कैसे लीड कर रहा है, वो बहुत ही एक पर्सनल चीज़ थी। उस महिला ने वीडियो कॉल किया, ऐसे अश्लील वीडियोस कैप्चर किए, स्क्रीनशॉट लिए, फिर उस व्यक्ति को ब्लैकमेल किया कि अगर आप मुझे पैसे देते हैं तो ये स्क्रीनशॉट मेरे पास सेफ रहेगा, अदरवाइज़ मैं आपकी फैमिली को या किसी को फॉरवर्ड करूँगी। अब आप ये सोचिए, ये एक बहुत ही नॉर्मल सी चीज़ नहीं है, बहुत बड़ी थी। इस चीज़ के चलते उस व्यक्ति ने सुसाइड कर लिया क्योंकि वो बहुत ज़्यादा डर चुके थे या उन्हें अपनी इज्जत का ख्याल था या कुछ भी। लेकिन ये आज अब हो सकता है उन उस बुज़ुर्ग व्यक्ति के अंदर ये हो कि वो अकेला था, उसको डिमांड होगी उसकी, कुछ भी होगी, लेकिन ये चीज़ से वो मर ही गया ना at the end of the day. तो ये
मैं थोड़ा पढ़ रहा था हाइपर सेक्सुअलिटी के बारे में, उसमें है कि एंग्जाइटी और डिप्रेशन, एंजाइटी सॉरी और डिप्रेशन, इन दोनों का मतलब ये हो गया कि आप डिप्रेस हैं क्योंकि आपको हर चीज़ में लगता है आपकी महत्वाकांक्षा बहुत ज़्यादा है और उसके हिसाब से आप उनको पूरा नहीं कर पा रहे हैं, मेहनत नहीं कर रहे हैं, और जो समय लगना चाहिए, जो हर महत्वाकांक्षा में पूरा करने में समय लगता है, पेशेंस चाहिए होता है, वो आपके अंदर नहीं है।
एंजाइटी और डिप्रेशन।
आपको लीड कर रहा है वो चीज़ डिप्रेशन में, और डिप्रेशन जो है वो क्रिएट कर रहा है। अब उसको आपको कैसे दूर करना है, क्योंकि डिप्रेशन इतना ज़्यादा हावी है आपके शरीर में, आपके माइंडसेट में, कि आपको लगता है कि अब उससे कैसा छुटकारा पाया जाए, तो आप शॉर्टकट्स ढूंढते हैं, और शॉर्टकट्स ढूँढने के चक्कर में आप इस डिसऑर्डर से पीड़ित हैं, या फिर कहें कि जो अभी दीपिका बता रही थी कि पॉर्न वीडियोस बहुत ज़्यादा देख रहे हैं या इस तरह की हरकतें बहुत कर रहे हैं। privesh, मैं जानना चाहता हूँ, ये जो डिजीज़ है, कोई भी अगर शख्स है, जैसे मैंने कहा इसकी शुरुआत आपकी आँखों से होती है कि आप, मैंने कई ऐसे लोग देखे हैं जो एक सर्टेन एज के बाद भी उनकी भूख कभी शांत नहीं होती, और बहुत कम ऐसे लोग देखे हैं मैंने अपनी लाइफ में, बहुत कम, मतलब रेयर होंगे जो जिनको एक्चुअल में कोई फर्क नहीं पड़ता, यानी कि उनकी भूख इतनी शांत होती है या उनका दिमाग इस तरफ बिल्कुल नहीं होता, या ये, या ये कहा जाए कि हम उनको चाहे कुछ भी बोलें, चाहे सोसाइटी उनको कई बार कहती है तो बेवकूफ़ है या कुछ अलग वर्ड से उनको नवाजा जाता है, लेकिन कई लोग ऐसे हैं जो
बिल्कुल। हम्म।
जिनकी डिज़ायर जो है वो इतनी रहती हैं कि आपकी शादी हो गई, आपके बच्चे हैं, लेकिन आपकी जो गंदी नज़र है वो हमेशा बरकरार है। आप कभी किसी महिला को, किसी हर किसी में आपको गंदी नज़र से आप उसको देखना शुरू कर देते हैं, चाहे उसने कपड़े जैसे भी पहने हो, लेकिन आपकी वो जो नज़र है वो हमेशा ही गंदी रहेगी privesh. और खासकर युवाओं में बहुत ज़्यादा देखा जाता है, हालांकि हर एज में युवाओं में।
देखिए बिल्कुल बिल्कुल। और युवाओं में भी आज के मतलब आज के समय में बोला जाए कि जो सत्रह अठारह सोलह साल के जो बच्चे हैं ये बड़ा टारगेट हो रहे हैं इस चीज़ों में। मतलब उन्हें पता नहीं है कौन है क्या, बहुत सारी चीज़ें कोई उनका कोई सीनियर दिखा दे रहा है, कोई बता दे रहा है, तो वो चीज़ें देखने लग रहे हैं और वो उसी हिसाब से चीज़ों को रिएक्ट कर रहे हैं। जैसे कि हम अननेचुरल सेक्स हम बताते नहीं है क्या है, किस चीज़ कैसे ही होती है, लेकिन अगर वो कोई बाहर कंट्री के पॉर्न वीडियो देख रहे हैं और उन्हें पता ही नहीं, उन्हें उन्होंने देख लिया यही तरीका है, इसी इसी तरह चीज़ें होती हैं, जब उन्हें ठीक से गाइडेंस ही नहीं है तो वो इसकी तरफ बढ़ते हैं। अब ये एज में बहुत सारी चीज़ें मिलना तो मुश्किल है, आप बहुत सारी चीज़ें आपको फ्रीडम भी नहीं है, बिल्कुल छोटा है वो सत्रह अठारह साल का क्या करेगा, तो उसको फ्रीडम नहीं है, तो वो इन सब चीज़ों की तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं।
सही बात है, क्योंकि ये इजी मीन्स हैं, ये इंटरनेट पर अवेलेबल है, ये एक वर्चुअल दुनिया है जिसमें ऐसा लगता है उसको कि ठीक है इसमें ना मेरा पैसा भी बहुत कम खर्च हो रहा है।
हम्म। जब ये एक लेवल के बाद बढ़ जाता है चिराग जी, तभी ये केसेस आते हैं। जैसे बहुत बार हम ये जो रेप रेप विक्टिम, जो रेप के कल्प्रिट्स हैं जिनके ऊपर केस होता है, इनके पर जब काउंसलिंग के लिए जाते हैं लोग, तो बताते हैं इनसे बातचीत करने के बाद कि इनकी इनकी यही इनके अंदर यही प्रॉब्लम होती है।
एक मैं केस डिस्कस करना चाहूँगा। निठारी केस में आपने आरोपी सुरेंद्र कोहली के बारे में सुना होगा। जब उससे जज पूछ रहे थे और उससे लगातार इन्वेस्टिगेशन चल रही थी, उससे पूछ रहे थे कि आप ऐसा क्यों करते थे कि आप एक लड़की को पहले सेक्स कर रहे हैं, फिर उसको मार रहे हैं, फिर उसको मारकर मतलब पता नहीं क्या क्या बना रहे हैं उसका। तो उसका कहना था कि जब वो किसी लड़की को देखता था तो उसके दिमाग में अजीब सा एकदम घबराहट होनी शुरू होती थी, एकदम उसको ये लगने लग जाता था कि जैसे आ, मतलब एक कंट्रोल से बाहर हो जाता था उसका माइंड, और उसको लगता था कि बस मैं इसके साथ सेक्स कर लूँ। उस शख्स को जब पूछा गया, उसकी जब सेक्सुअल हिस्ट्री उठाई गई, तो उसने कभी सेक्स ही नहीं किया था। तो ये बहुत बड़ा रीज़न था कि जिस वजह से वो उसने इस तरह की घटनाओं को अंजाम दिया। अब सवाल उठता है कि सेक्स किस एज में, सेक्स क्या वाकई ऑब्वियसली बायोलॉजिकल नीड्स हैं, लेकिन ऑब्वियसली अगर ये बहुत ज़्यादा हाइपर सेक्सुअल पर्सनैलिटी हो जाए, जैसे हमने देखा गुजरात में, तो ये एक, एक अजीब परिस्थिति पैदा कर देती है। और खासकर एक तो ये, दूसरा ये कि आप कंट्रोल्ड हैं, आप बिल्कुल कंट्रोल्ड हैं, लेकिन आपके दिमाग में ये चीज़ घुसी हुई है, बैठी हुई है। आप हर, जैसे मैंने बताया, आप आसपास देखते होंगे व्यूअर्स, आपके आसपास जो लोग हैं, कहीं हो सकता है आपके रिलेटिव हो, कहीं आपके नॉन रिलेटिव हो, कहीं ना कहीं उन लोगों के अंदर जो भूख है वो आपको नजर आती होगी। कई बार ऐसा होता है कि कई आपके रिश्तेदार ही ऐसे हों, लेकिन आप चूंकि एक सर्टेन रीजंस की वजह से उनसे कुछ बोल नहीं पाते, लेकिन वो आपको दिखता है कि ये आदमी ठीक नहीं है, इसकी दृष्टि ठीक नहीं है, ये गलत दृष्टि से देखता है महिलाओं को।
बिल्कुल।
बहुत सारे हमने ऐसे एग्जाम्पल्स देखे जिसमें जिसमें
बहुत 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 सारे ऐसे केसेस, बहुत सा, बहुत सारे केसेस में तो घर वाले ही, जैसे मतलब कोई घर का ही मेंबर है किसी बच्चे के साथ, किसी के भी साथ, जैसे बहुत सारे केसेस आ रहे हैं अभी जो पॉस्को में देखा जाएगा कि 11 साल की बच्ची है, 10 साल की बच्ची है, उसके साथ 30 साल के आदमी ने, 40 साल के आदमी ने कुछ गलत किया हो, तो ये सब घर वालों को ही, क्योंकि कंट्रोल, जो एक कंट्रोल पावर होती है वो उसे समझ, उसे समझ ही नहीं रहा है, वो, वो इतना सेक्सुअल डिसऑर्डर, मतलब इतनी वो गंद में चला गया अपनी सोच में कि अब उसे समझ ही नहीं रहा है ये बच्चा है।
हाँ। और उसके लिए समझिए वही चीज़ सबसे बड़ी हो गई है।
हम्म।
उसके लिए कोई और इशू नहीं है, उसके लिए पैसा कमाना इशू नहीं है, उसके लिए अपना जो और महत्वाकांक्षा पूरी करना इशू नहीं है, उसके लिए अपने परिवार का कल्याण करना इशू नहीं है। उसके लिए इशू क्या है कि उसको उस समय वो चीज़ चाहिए और बड़ी भयंकर तरीके से उसकी नीड है।
हम्म।
और यही हमने देखा कि कई लोग उसके शिकार हो जाते हैं और तरह तरह जगह भी जाते
और और इस और सर इस चीज़ को ना मतलब अब इंडस्ट्री ने इतना समझ लिया है कि ना इसे बिजनेस बना लिया है। अब क्या होता है ना कि आपके जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं ना, उन पर आपको ना ऐसे मैसेजेस आएंगे कि मतलब आप ना डेस्परेट हो जाएंगे क्लिक करने के लिए, और जहां आपने क्लिक किया आप फंस गए।
हैं। हम्म।
मतलब उसमें बोलेंगे कि वीडियो कॉल करो ना, मैसेज देखो ना, बात करो ना, और जो डेस्परेट लोग जो होते हैं, जो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाते, वो उस पर क्लिक करेंगे। एक वीडियो ओपन होगा जिसमें लड़की अपने कपड़े उतार रही होगी, आप और डेस्परेट हो जाएंगे। फिर वो आपको टेक्स्ट करेगी कि मैं आपका ये स्क्रीनशॉट मैं सेंड कर दूंगी, मैं आपको बदनाम कर दूंगी, नहीं तो आप मुझे पैसे दो। तो आप ये देखिए ना, लोग कितना पागल हुए जा रहे हैं इसके पीछे कि उन्हें कुछ नहीं दिखाई देता सिर्फ एक वो वीडियो क्लिप के अलावा। तो ये बहुत ही एक बहुत अजीब कॉन्सेप्ट।
आप लोगों ने भी दोस्तों देखे होंगे वो सोशल मीडिया पर इस तरह की तमाम वीडियोस आते हैं और आप लोग, हम भी अवॉइड ही करते हैं क्योंकि हम ऑब्वियसली इसको देखना नहीं चाहते कि क्या देखना है इसको, बकवास
और जिन्हें पता है कि इसके पीछे आप फंस ही सकते हैं, वो अवॉइड करते हैं।
फंसी सकते। लेकिन सवाल उठता है कि ये इतना ज़्यादा चलन इसका हो गया, अब इसका ये कैसे चलन ख़त्म हो, यानी कि मैं ये कहूँ कि ये आपके अंदर क्यों है तो बायोलॉजिकल सिस्टम में होगा ही, ऑपोजिट सेक्स अट्रैक्ट करते हैं, लेकिन सवाल ये उठता है कि अगर ये आपके लिए एक परेशानी बन जाए, आपके दिमाग में इतना ज़्यादा घुसा हुआ कोई चीज़ हो जिससे कि आपको निकलना मुश्किल हो जाए, तो ये बहुत ज़्यादा दिक्कत कर देते हैं। जैसे मैंने बताया कि दृष्टि बहुत गलत कई लोगों की होती है और कई लोगों को बहुत ज़्यादा चाहिए होता है।
बिल्कुल। बहुत। इस, इसको आप कंट्रोल कर सकते हो अगर आपको राइट एज में सही चीज़ें पता चल जाए।
हम्म, जैसे
जैसे मैं, हम कि अगर जो भी ये पेरेंट ये वीडियोस देख रहे हैं तो अपने बच्चे से डिस्कस करें, जैसे कि अब उसे कि बेटा तुम्हें ये सब चीज़ें करनी है, तुम बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड बना सकते हो, हाँ, लेकिन तुम्हें अपनी चीज़ों को कंट्रोल रखना है। तुम उन-, उनके मोबाइल में आप चेक करती है एक बार, देखिए उनकी प्राइवेसी है, लेकिन उन्हें समझाना है कि porn video is not good for health. देख रहे हैं बहुत सारी इजी, इंडिया में तो बैन है लेकिन इजीली अवेलेबल है, आप इंटरनेट पे डाल दो।
नहीं, लेकिन एक बार एक तरफ हम बात करते हैं सेक्स एजुकेशन की और एक तरफ हम बात कर रहे हैं बड़ा
हाँ यस, मैं वही बोल रहा हूँ, प्रॉपर एजुकेशन। अब बच्चे को पता ही नहीं, मैंने फर्स्ट लाइन यही बोली थी कि बच्चे को पता ही नहीं कि है क्या, और वो बाहर देश की वीडियो देख रहा है। इंडिया में बहुत सारी चीज़ें अननेचुरल सेक्स में काउंट होती है, वो वहाँ वो वहाँ उसे नॉर्मल है, उसे वीडियो बना रहे हैं, उसी पे जनरेट कर रहे हैं।
नॉर्मल है।
अब उसे समझ ही नहीं रहा है कि दिस इज़ अननेचुरल सेक्स. जब उसकी डिमांड बढ़ती है, जब वो किसी रिलेशन में जाता है तो उसे समझता ही नहीं करना क्या है, कैसी चीज़ें होती हैं। तब जिसने उसने जिस चीज़ों से सीखा है, अब हम जो चीज़ पेरेंट को देख के या किसी से सीखते हैं, अब वो पेरेंट्स के तो कोई देख के सीखेगा नहीं। अब उन्होंने बहुत सारे लोगों ने इसी से सीख लिया है, वीडियोस देख के पता चल रहा है उन्हें, नहीं बिल्कुल फैक्ट बात है ये। अब वो उनसे सीख रहे हैं और वही चीज़ वो अप्लाई कर रहे हैं, तो वो कहीं ना कहीं उनको उनकी जो मेंटल डिसो मतलब उस चीज़ को बढ़ा देती है, उत्तेजना को बढ़ा दे रही है। फिर उन्हें पता नहीं चल रहा है क्या कर रहे हैं हम, सही है कि गलत। तो पहले तो घर में बच्चों को बताना चाहिए। हम बार बार ये बात बोलते हैं कि बात करनी बहुत ज़रूरी है। अगर हम बात ही नहीं कर रहे, अगर इस चीज़ पर डिस्कस ही नहीं कर रहे, अगर ये जो बूढ़े आप
ये ना जो कॉन्सेप्ट मुझे जो समझ में आ रहा है, ये कॉन्सेप्ट इसको इस सेंस में भी हम देख सकते हैं कि ये है when one women concept कि आपकी शादी हो गई, आप एक आप अपनी वाइफ से कर रहे हैं और उसमें भी आप हाइपर एक्टिव नहीं हो रहे हैं, एक नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में कर रहे हैं, डिसऑर्डर नहीं है आपको।
हम्म। और ऐसे बहुत सारे केस, बहुत सारे केसेस में चिराग जी ऐसा भी होता था।
लेकिन यहाँ एक बड़ी अजीब सी स्थिति है कि वन मैन विमेन जो है वो कितने लोग हैं? व्यूअर्स आप बताइए, आपके, मैं ये नहीं कह रहा कि आप ये अपने बारे में तो ऑब्वियसली कोई नहीं बताता, लेकिन ईमानदारी वाली बात अगर करें तो क्या कितने लोग ऐसे हैं जो वन मैन विमेन हैं, यानी कि जिनकी श...
वन वुमेन मैन
हाँ वही मतलब जिस जिन जिनमें कि उनकी शादी हुई, उनको एक आ, उनकी वाइफ आई और वो उसी से कमिटेड है, और ना उसके बाद ना उस शादी से पहले, क्योंकि कई लोगों को हमने कहते सुना है ना शादी से पहले तो सब ठीक है चलता है, लेकिन शादी के बाद आप अगर वन विमेन जो है मैन है और आपको लगता है कि कहीं ना कहीं भैया यही मेरी लाइफ है और आप हाइपर डिसऑर्डर नहीं है, तो ये एक तरह से इसको कहा जाएगा ये बहुत बड़ी आज की डेट में बात है।
मतलब हम्म।
ये इतनी बड़ी बात है कि ये
नहीं, इसका तो मैं तो बोलूँ आप,
बहुत ही कम परसेंट में निकलेगी वो।
अब इसमें ये सवाल ही उठता है कि कितने लोग हैं।
आप डिस्कस करो। आप, आपको अगर लग रहा है कि आपके साथ ऐसा है, आपको हर किसी को देख के ऐसा मतलब आपके अंदर वैसी उत्तेजना जाग जाती है, आपके अंदर कुछ गलत करने का ऐसा कुछ थॉट भी आता है, तब आप डॉक्टर से दिखाइए, इस पर बात कीजिए। मतलब इस बिल्कुल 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 नहीं, नहीं जाएंगे तो आप आगे चल के क्राइम भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं।
नहीं, लेकिन शर्म के मारे लोग जाएँगे दिखाने, कोई नहीं जाएगा।
या तो आप इंटरनेट पे है सर्च कीजिए कि इस डिसऑर्डर से कैसे बाहर निकले।
नहीं, कई लोग कहते हैं, कई लोग कहते हैं कि हम क्राइम नहीं कर रहे हैं, हम वहीं तक जुड़ रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो हम आ, बस देखेंगे और और क्या करेंगे। कई मैंने ऐसे लोग भी देखे कि हम कुछ कर थोड़ी रहे, हम तो देख,
देखिए बहुत बार होता है कि क्राइम एक कर रहा हो, उसके साथ जो चार, जैसे बहुत सारे गैंग रेप में केसेस में ऐसा होता है कि एक ने किसी ने स्टार्ट किया, लेकिन वो जो उसके साथ चार खड़े, दो ने सोचा नहीं था, लेकिन उस चीज को देख के हाँ।
ठीक है। नहीं नहीं, मैं तो इंडिविजुअल पर्सपेक्टिव से बात कर रहा हूँ। फॉर एग्जांपल अगर आप किसी को गलत दृष्टि से देख रहे हैं और आप कुछ रिएक्ट नहीं कर रहे हैं, सिर्फ देख रहे हैं, और जब आपको लगा कि वो आपको देख रही है, ये देखते हुए कि आप उसको देख रहे हैं, तो एकदम आपने नज़र नीचे कर ली, तो ये एक तरह से कहा जाए इसको तो कोई क्राइम, वो कहते हैं हम तो ये करते हैं, कई लोग ऐसे हैं जो बोलते हैं इसमें कौन सा क्राइम है,
नहीं, ये ये तो ये तो ये तो ये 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 तो बहुत ये तो ये तो बहुत सही चीज़ है, मतलब वही बात है।
ये सही चीज़ है।
नहीं, अगर सामने वाले को कोई प्रॉब्लम नहीं है, अभी देखिए फिर अगर ऐसे में तो लव मैरिज ही नहीं होगा, पहले लड़का नहीं बात करेगा जाके लड़की नहीं बोलेगी तो ऐसे कैसे चलेगा।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो ये तो बात होगी कंसेंट की कि वो उसे देख रहा है।
आपको पता है रेप की दोस्तों डेफिनेशन में अगर आप किसी लड़की को घूर रहे हैं तो वो भी रेप की डेफिनेशन में, छेड़छाड़ की डेफिनेशन में आ जाता है।
हाँ। ये और मुंबई छः छः सेकंड से ज़्यादा आप किसी महिला को घूर रहे हो और उसने कंप्लेन कर दिया आपके खिलाफ तो वो भी आप में आ जाएगा कि विदाउट कंसेंट मुझे बहुत घूरा जा रहा है, मुझे मुझे ठीक नहीं लग रहा कि ये सही है, मतलब ये मुझे सही तरीके से देख रहा है।
हाँ। हम्म। क्योंकि जो शुरुआत होती है ना दोस्तों, वो यहीं से होती है, आपकी दृष्टि से होती है, और उसके बाद फिर आप धीरे-धीरे और मतलब मैं तो कहता हूँ कि कई लोग सिर्फ देखने तक सीमित रहते हैं, कई लोग थोड़ा आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं, बात करते हैं, कई लोग बात से भी फिर आगे मैसेजेस करते हैं, फिर कई लोग और जो है क्लोज होने की कोशिश करते हैं कि जो है वो चलिए मिलते हैं, फिर मुलाकात होती है, फिर ऑब्वियसली ड्रिंक पार्टी होती है, और फिर उसके बाद ही सारी चीज़ें होती हैं।
यहीं से होती है। बिल्कुल। फिर फिर बात आके जाती है। ये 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 बिल्कुल। ये तब तक ही सही है जब तक कंसेंट है। अब जब ये कंसेंट ना हो और
लेकिन कंसेंट, फिर सवाल यही उठ जाता है कि शादी के बाद भी अगर कंसेंट है तो फिर कितना सही है दीपिका?
नहीं, लेकिन कंसेंट, और यही देखिए ये जो बूढ़े आदमी के साथ जो हुआ है ये यही है, मतलब बीवी बीवी कितना, मतलब उस, उसकी एक्सपेक्टेशन ही नहीं है।
ये
मैं इस चीज़ के लिए इतनी नहीं बनी हूँ, मेरी मर्जी है पर मेरी मर्जी इतनी नहीं है, वो आप उस डिसऑर्डर से वो कर रहे हो।
आपको पता है अगर आप अपनी बीवी से इस तरह से करेंगे, अगर उसने कंप्लेंट कर दी तो वो भी रेप में आ जाएगा, रेप में काउंट होगा।
बिल्कुल। बिल्कुल रेप में ही काउंट होगा क्योंकि कंसेंट नहीं है उस उसने।
और तभी उस लेडी ने शिकायत करी है।
बिल्कुल, और उन्होंने उन्होंने
आप सोचिए, या हो सकता है कि उनको किसी ने गाइड किया हो कि आप शिकायत करें, कि आप शिकायत करें, क्योंकि ये कानूनन जो ये अपराध है।
बिल्कुल।
अगर आप इस तरह की घटनाएं कर रहे हैं, आप अगर अपनी वाइफ से ज़बरदस्ती कर रहे हैं, आप वो रेप की कैटेगरी में आ जाएगा कि आप उसे ज़बरदस्ती सेक्सुअल रिलेशनशिप बना रहे हैं।
और देखिए, और ये मुद्दा बहुत उठ, ये मुद्दा बहुत उठ भी रहा है आजकल मैरिटल रेप का, जो कि आगे जाके इस पे बहुत डिस्कशन भी हो रहे हैं, इसके लिए लॉज आने वाले हैं, ऐसा बोल रहे हैं कि इस पे ज़्यादा डिस्कशन होगा। और
क्योंकि आप होता क्या है, अपनी वाइफ को रिस्पेक्ट नहीं करते हैं, उसके बाद आप एक्सपेक्ट करते हैं कि वो जो है आपसे, आप उसके साथ रिलेशन डेवलप करें।
आप बिल्कुल आप और आपका कोई सेक्स स्लेव नहीं है, आपका कोई सेक्स स्लेव नहीं है कि आप जब मतलब ये जो जिन, जिनके साथ केस हुआ, मतलब नब्बे साल के ये बार बार, हाँ मतलब ये
हाँ। वो स्लेव ही समझते हैं अपनी वाइफ को, वो समझते हैं कि उनकी वाइफ उनकी नौकरानी है और इस जो भी वो कहेंगे मान लेंगे।
तो उनकी सर्टेन एक सर्टेन एज भी तो थी ना, आप नब्बे साल की उम्र में अगर एक्सपेक्ट कर रहे हैं अपनी वाइफ के साथ इतना सेक्स हो जाना, तो उनकी भी तो एक एज है ना।
और वो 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 फिजिकली फिट नहीं है, वो बोल भी रही है, वो ऐसा नहीं
नहीं है वो इतना फिट।
हाँ,
है कि उनके वाइफ है तो उन्होंने पूरा, वो बोल रही कि मैं फिजिकली फिट नहीं हूँ इस चीज़ के लिए, तो भी ज़बरदस्ती, तो वो कहीं ना कहीं एक समझने की बात है, उन्हें इस में समझना चाहिए। लेकिन अब इतने एज हो गए, नब्बे साल का आदमी हो गया है, अब वो नहीं समझ रहा है, तो आप आज का यूथ, मतलब ऐसा हम बोलते हैं ना कि बूढ़ा आदमी है तो ज़्यादा समझदार होगा।
हाँ।
बूढ़े आदमी में ज़्यादा वो होने लगा है आजकल।
हाँ, लेकिन ये देखो क्राइम के भी सबसे ज़्यादा अभी जो साइबर क्राइम जिसमें
हम्म।
हाँ, बुजुर्ग।
ब्लैकमेलिंग हो रही है, पेटीएम पेटीएम गर्ल, ये जितने सारे जो आ रहे हैं फ्रॉड, नए नए फ्रॉड आ रहे हैं, इसमें फंस रहे हैं बूढ़े लोग, ज़्यादा केसेस हैं।
नहीं, जो हम डिस्कस एक चीज़ साथ में और भी कर रहे थे कि जो आपकी भाई वन, क्या आज की डेट में व्यूअर्स मैं आपसे जानना चाहता हूँ, चलिए आप ही इसका जवाब दीजिए। कई लोग सोचेंगे शायद फालतू का टॉपिक है, लेकिन ये फालतू का टॉपिक नहीं है, क्योंकि ये आगे कमिट, ये आपकी पर्सनैलिटी से जुड़ा हुआ टॉपिक है, ये आगे आपको लीड करता है, क्राइम से जोड़ता है। क्या आपको लगता है कि आप आज की डेट में, या हम सब अपनी भी बात करेंगे, खुलकर मैं बात करना चाहूँगा कि क्या हम लोग क्या एक महिला यानी जो आपकी वाइफ है उससे कमिटेड हैं या नहीं? क्या हम दूसरी महिलाओं को देखकर उत्तेजित होते हैं? नहीं। क्या हम उनको गंदी नज़र से देखते हैं? नहीं। क्या हम उनको अच्छी नज़र से देख सकते हैं? नहीं। क्या इसके पैमाने आपने तय कर रखे हैं? आप आप बताइए, खुलकर बताइए कि ये जो चीज़ है इसको कैसे दूर किया जाए, क्योंकि एट द एंड आप किसी की, किसी को डिसरिस्पेक्ट नहीं कर सकते, किसी महिला के साथ आप डिसरिस्पेक्ट बिल्कुल नहीं कर सकते। वो न सिर्फ डिसरिस्पेक्ट की बात है बल्कि वो आपको क्रिमिनल ऑफेंस बनाता है वो चीज़, और आपको जेल की हवा खानी पड़ सकती है, आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा दाव पर लग सकती है, आपकी नौकरी पर आ सकता है, या आपका व्यापार जो है वो ख़राब हो सकता है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें जुड़ी है। लेकिन लोग कहते हैं भैया सदियों से ये चीज़ चली आ रही है। कई लोग तो ऐसा एग्जाम्पल देते हैं, आप सोच के हैरान हो जाएंगे कि लोग कहते हैं विश्वामित्र तक कंट्रोल नहीं कर पाए तो फिर एक आम आदमी कैसे कंट्रोल कर लेगा। ये इस पर जरा प्रकाश डालिए। लोग ऐसे भी बोलते हैं।
हाँ देखिए, हाँ ये बात भी सही है। देखिए आप अपने मन को कहाँ तक कंट्रोल कर पाएंगे।
हम्म।
मतलब जैसे मुझे कोई देख नहीं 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 ये बिल्कुल है, जो बोला जाता है लॉ ऑफ अट्रैक्शन, आप कभी भी किसी से अट्रैक्ट हो सकते हैं, वही कोई बुरी बात नहीं है।
तो मतलब आप इसको सपोर्ट कर रहे हैं?
आप अट्रैक्ट हो सकते हैं, लेकिन आपको उस चीज़ों को समझना पड़ेगा।
हम्म।
मैं अट्रैक्ट हो रहा हूँ, बट ये अब मैं जिस फेज़ में हूँ, अब मैं मेरी शादी हो गई, अब मैं लॉयल हूँ अपनी वाइफ को लेके अगर, तो मैं उस चीज़ पे अट्रैक्ट हो रहा हूँ, लेकिन ठीक है वो सिर्फ कुछ सेकंड के लिए अट्रैक्ट हो रहा हूँ, मैं उस चीज़ को वो नहीं कर रहा हूँ कि अपनी वाइफ को छोड़ूँ फिर मैं उसे चीट करूँ, उसके पीछे लग जाऊँ, ये कहीं ना कहीं ये गलत।
और आज के प्रैक्टिकल अप्रोच बताता हूँ।
हाँ
कई, मैं ये नहीं कहूँगा वो मेरे दोस्त हैं, लेकिन मेरे जानकार हैं, जब उनसे इस मुद्दे पर कभी-कभी बात हो जाती है, वो कभी करते हैं, तो वो कहते हैं कि देखिए मैं अपनी वाइफ का ध्यान रख रहा हूँ, अपने बच्चों का ध्यान रख रहा हूँ, उनकी पढ़ाई लिखाई का ध्यान रख रहा हूँ, मैं वो तमाम क-, काम कर रहा हूँ जो एक पति को करने चाहिए पत्नी के लिए।
जी अक्सर आपके साथ ऐसा कभी कुछ हुआ है? मतलब आप
मैं बताता हूँ आपको, बताता हूँ, उसी पर आ रहा हूँ। तो ऐसे कई दोस्त हैं जो ये, ये एक साइड में एक ये क्लॉज देते हैं कि देखिए मैं सब कर रहा हूँ इसलिए मैं एक्स्ट्रा मैरिटल कर रहा हूँ।
हम्म
तो मैंने कहा ये कौन सा लॉजिक हुआ, ये कौन सी बुक में लिखा है कि आप ये सब करेंगे तो एक्स्ट्रा मैरिटल करेंगे तो जस्टिफाइड होगा वो?
ये ये यही
ये तो कहीं नहीं लिखा कि आप ये सब चीज़ें कर रहे हैं। वो कहते हैं देखिए मैं आज के सामाजिक प्रेशर में ये सारी चीज़ें करता हूँ और मुझे जो है बहुत टेंशन रहती है, मैं बड़ा परेशान रहता हूँ, मैं हर चीज़ से, हर चीज़ मैं ही मैनेज करता हूँ, हर काम मैं ही करता हूँ, तो मुझे राइट है। <laughs> मैंने कहा क्यों राइट है?
तो तो उनकी वाइफ भी तो मैनेज कर ही रहे ना, उनका घर कौन चला रहा है, तो ऐसे तो फिर वो भी जाए तो उन्हें फिर दिक्कत नहीं होनी
हाँ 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 सही बात है।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात कहा आपने।
चाहिए उससे।
और ये भी देखिए, ये बहुत समय से गर्व की बात समझते हैं, यार मेरी तो पांच पांच गर्लफ्रेंड्स हैं, मैं तो <laughs> इतनी
हाँ अच्छा आप ही बताइए इस तरह की बातें जो होती है शादी से पहले ज्यादा होती है कि आपकी चार गर्लफ्रेंड है, पांच है, ये आपके लिए एक, एक तरह से कहा जाए सोशल प्रेस्टीज है।
हाँ ज़्यादा होती, मतलब उससे मतलब मतलब वो आपकी हाँ
मैं तो आज पब गया था, मैंने तो आज ये ड्रिंक की, मैंने तो देखिए मेरी तो पांच गर्लफ्रेंड है, ये मतलब एक सोशल स्टिग्मा है कि आज मेरी पांच है मतलब मैं डूड हूँ, मतलब मुझ में कुछ है ऐसा जो दूसरे में नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल।
और जब पता लगता है कि उसमें डूड, वो डूड कितना है, भाई डूड आप हो तो आप ऑब्वियसली पैसा बहुत होना चाहिए आपके पास।
और आप कैसे ड्यूड हो जब आप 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 पांच छह लोगों से मतलब आप चीट ही कर रहे हो ना, आप पांच गर्लफ्रेंड बना रहे हो तो पांचों को चीट कर रहे हो आप, तो आप कैसे ड्यूड हो? ये ड्यूड की कोई जेंटल हाँ।
और फिर जब बात करते हैं, समझे नहीं, जब पांचों की बात करो तो पांचों को भी पता होता है कि इसकी पांच जो है, हम पांच गर्लफ्रेंड इसकी है।
पता होता है, पता होता है।
बिल्कुल बहुत केसेस में पता होता है और ऐसा हमने केसेस देखे भी है कि दो दो गर्लफ्रेंड से और बहुत बार ऐसे केसेस देखे कि दोनों गर्लफ्रेंड ने मिलकर अपने बॉयफ्रेंड को मरवा दिया।
हम्म।
अब भी हमने रिसेंटली बंगाल का एक केस देखा था जिसमें दोनों गर्लफ्रेंड ने प्लान करके अपने बॉयफ्रेंड को ही मरवा दिया।
हम्म।
तो ऐसा होता है कि देखिए बहुत होता है कि अगर मैंने आपसे प्यार किया, अब मैंने स्टार्ट में सोच लिया था आप मेरे लिए थ्रू, तो हम बहुत सारी चीज़ें नज़रअंदाज करते हैं कि सुधर जाएगा। हमारे यहाँ, हमारे इंडिया में वाइफ्स मोस्टली वाइफ्स कॉम्प्रोमाइज़ इसीलिए कर देती है कि सुधर जाएगा, वो वो लास्ट में थक हार के ही कोर्ट जाती है।
हाँ, ये भी बात है, ठीक बात है। इसमें एक चीज़ और भी है, जैसे दूसरा जो शख्स है जो इस तरह की दो या तीन गर्लफ्रेंड बनाता है, वो एक तो इसको सोशल स्टिग्मा मानकर चलता है कि मैं कुछ हूँ, चाहे वो कुछ नहीं हो, लेकिन उसको एट द एंड ये भी फील होता है जब उसका खर्चा ज़्यादा हो रहा होता है।
बिल्कुल।
एक्चुअली ऐसे लोग मैंने ज़्यादातर जो देखे हैं वो लोग देखे हैं जो जिनको प्यार मिला होता है, जिनको घर से भी प्यार मिल रहा है, उनके माँ बाप से भी प्यार मिल रहा है, भाई बहन से भी प्यार मिल रहा है, लेकिन वो कहते हैं कि कमी है कुछ, एक जो गर्लफ्रेंड प्यार देती है ना वो प्यार कोई और दे नहीं सकता।
और लड़कों के
सर मे, मेरा
इस तरह की।
लड़कों
मेरा मेरा मेरा
हाँ।
और लड़, एक से लड़कों के लिए तो ड्यूड वर्ड यूज़ होता है, और अगर लड़कियों ने पांच गर्लफ्रेंड रख मतलब बॉयफ्रेंड रख लिए तो फिर उन्हें कैरेक्टरलेस डिसाइड कर दिया जाता है तुरंत।
हाँ, हाँ।
ये सब ये तो कॉलेज टाइम में मैंने भी देखा है, मतलब अरे यार ये तो क्या ड्यूड है, इसके मतलब इसकी तो हर महीने गर्लफ्रेंड चेंज होती है।
हम्म।
और वही किसी लड़की का ऐसा बॉयफ्रेंड होने लगे तो उसको फटाक से उसका कैरेक्टर जज कर दिया जाएगा। ये तो चल ही आ रहा है, मतलब सालों से चला आ रहा है, कोई
क्या कहना चाह रहे हो दीपिका?
सर मैं कहना नहीं, मैं आपसे एक क्वेश्चन करना चाहती हूँ।
चेंजेस नहीं हुआ इसमें।
जैसे मतलब आप मैरिड हैं, ठीक है, आपने एक एग्जांपल कोट किया कि लोग एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर करने में बिलीव करते हैं क्योंकि वो हर चीज़ कर रहे हैं।
हम्म, हम्म। हाँ।
तो आपकी शादी हो चुकी है, आप कहाँ तक इस चीज़ को सही मानते हैं क्योंकि आप अपनी फैमिली के लिए हर चीज़ कर रहे हैं?
मैं तो नहीं मानता इस चीज़ को सही, मैं बिल्कुल सही नहीं मानता इस चीज़ को। मैं इसलिए सही नहीं मानता क्योंकि एट द एंड इससे क्या मैसेज जाता है, अगर आप पकड़े गए, पहला सबसे पहला इसमें डर होता है पकड़े जाने का। अगर आप पकड़े गए तो आप उसका अंजाम देखिए क्या होगा, आपके घर में पता चलेगा, आपका तो खैर जो होगा होगा, आपके घर में पता चलेगा, आपकी वाइफ के घर में पता चलेगा, आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा खत्म हो जाएगी, आपका प्रोफेशनल करियर खत्म हो जाएगा, आप कहीं मुंह दिखाने लायक नहीं रहेंगे। और उसका एट द एंड क्या नतीजा हो सकता है, कई लोग सुसाइड कर लेते हैं, कई लोग अपने माँ बाप को जब रोता हुआ देखते हैं तो उनको बड़ा फील होता है कि यार मैं ज़िंदगी में वो काम नहीं करूंगा क्योंकि मैं इस, इस मेरी इस हरकत की वजह से मेरे माँ बाप रोए हैं। यानी वो गलती करने के बाद रेक्टिफिकेशन करते हैं, कई ऐसे लोग हैं।
इसमें मेरी एक
तो मुझे मेरा बहुत क्लियर इसमें व्यू पॉइंट है, इसमें कोई वो नहीं।
मेरा इससे थोड़ा अलग राय है, इनकी इनके आंसर से थोड़ी अलग राय है।
हाँ।
ऐसा देखिए बहुत सारे रिलेशन ना जैसा चलना चाहिए वैसा चलता नहीं, पति पत्नी में झगड़े होने लगते हैं, वो अपने मतलब बहुत टॉक्सिक हो जाता है, बहुत टॉक्सिक हो जाता है।
और
तो वैसे में आपको एक नीड होती है जो आपसे प्यार से बात करे, प्यार से बोले। उस टाइम पे अफेयर्स होते हैं, और मैं उस उस चीज़ों मैं उस चीज़ को सपोर्ट भी करता हूँ कि आप अगर आपसे उससे जम रहे तो आप उसके साथ अगर कंफर्टेबल हो तो फिर आप अपनी वाइफ को डिवोर्स दो और फिर आप इस रिलेशन को आगे बढ़ाओ, क्योंकि हर एज में सेम नहीं कहा जा सकता कि ये रिलेशन ये मतलब ये शादी हो गई है तो ये सालों चलेगी और ये अच्छी चलेगी, कुछ भी हो सकता है।
यस, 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 मैं उसी पर आ रहा हूँ, उसी मैं, मैं दो चीज़ें, दो चीज़ें बोलूँगा। जैसे यस, हाई कोर्ट का एक डिसीजन आया जिसमें कहा कि आप अगर आप शादीशुदा हैं और अगर आप किसी से अफेयर कर रहे हैं तो वो गुनाह नहीं है। बड़ा अजीब डिसीजन मुझे लगा कि भाई वो कहते हैं भाई ये पक्ष भी खुश है, ये पक्ष भी खुश है, तो फिर दिक्कत क्या है? या उस पक्ष को पता ही नहीं है दूसरे पर आपकी वाइफ को पता ही नहीं है कि आपका है। सवाल ये उठता है, जैसे privesh ने कहा कि ऐसे लोग क्यों इतना ज़्यादा पाँच गर्लफ्रेंड छह गर्लफ्रेंड बनाने में, क्योंकि कोई अगर गलती से गर्लफ्रेंड ऐसी मिल गई ना जो केयरिंग हुई, जिसने आपके बारे में सोच लिया, अच्छा आप चश्मा कौन सा पहनते हैं, आपके लिए कल नया चश्मा ले आई, आपके हेयर स्टाइल आपके लिए बढ़िया शैम्पू ले आई, आपके लिए दो शर्टें ले आई, आपके लिए बढ़िया पेन ले आई, ट्राउजर्स ले आई, तो ऐसा लगता है कि देखिए मेरी माँ और मेरे फादर ने तो आज तक मुझे कुछ दिया नहीं, या दिया होगा तो आपने उसको वैसे ट्रीट नहीं किया।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। या आपको आपको ओवर लव मिल जाए, मतलब हाँ, ओवर लव मिल जाए, जैसे अगर वो रिलेशन में है भी लेकिन उन्हें प्यार ज़्यादा मिल रहा है तो वो कहीं ना कहीं जो भी नहीं डिसऑर्डर नहीं, अभी तो मुझे प्यार मिल रहा है तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे अब तक जो मिला था
हाँ, ओवर लव मिल गया। इसको प्यार बोलो या इसको कह दो डिसऑर्डर बोल दो कोई। नहीं, प्यार तो जैसे लोग कहते हैं आपको मम्मी पापा से नहीं मिला या आपकी बहन भाई नहीं है प्यार करने के लिए, जरूरी है आपको कोई ऐसी लड़की चाहिए या आप शादीशुदा हैं तो आपको क्यों चाहिए, आपकी वाइफ जब है, बच्चे हैं आपके प्यार करने के लिए।
नहीं। देखिए
ये तो माइंडसेट है ना, आपको इसी को तो बदलना है माइंडसेट को।
मैं वही बता रहा हूँ कि देखिए आप एक रिलेशन में हैं तो लेकिन आपको ऐसा लग रहा है कि मैं वैसा ट्रीट, मुझे ट्रीटमेंट वैसा नहीं मिल रहा है।
हाँ
देखिए बहुत सारे लोग बहुत सारी कंपनी छोड़ जाते हैं, वहाँ उन्हें अच्छा इन्वायरमेंट, वहाँ का अच्छा ट्रीटमेंट नहीं मिलता है, लेकिन वहीं दूसरी कंपनी में जाते हैं जहाँ अच्छा ट्रीटमेंट मिलता है। तो वही, वही मैं, वही मैं बात आपको यहीं ला के दे रहा हूँ कि अगर वो वो शादी तो शादीशुदा है लेकिन उनके रिलेशन टॉक्सिक हो गए और उन्हें कहीं बाहर थोड़ी सी खुशी मिल रही है, थोड़ा सा प्यार मिल रहा है, फिर वो लेकिन वो प्यार वो ना अपने कन्विंस नहीं कर पाते क्योंकि वो तो झगड़ा हो जाएगा, फिर वो क्राइम में बदल जाता है।
ना ना, बात सही है, बात सही है, सही बात है। और मैं आपको बताऊँ, प्यार की जो ये डेफिनेशन है ये बड़ी ही अजीब सी डेफिनेशन है, क्योंकि आप अपने परिवार से, मान लीजिए आपकी तीस साल में शादी हो रही है, तीस साल तक प्यार नहीं कर पाए, आप किसी लड़की से एक साल में या छः महीने में कैसे आप प्यार कर सकते हैं?
हाँ।
और अगर वो प्यार आप उसको बोलते हैं दोस्तों, तो प्यार नहीं होता वो, वो उसको अट्रैक्शन बोल सकते हो आप, या उसको कह सकते हो आपको उसकी शक्ल पसंद आ रही है, उसका शरीर पसंद आ रहा है, या आपको उसकी जो एक केयरिंग एटीट्यूड है वो बहुत पसंद आ रहा है कि यार वो लड़की बड़ा मेरा ध्यान रखती है, मेरे से रोज पूछती है क्या खाया क्या नहीं खाया, मेरी वाइफ तो पूछती नहीं।
और ये, और ये,
वो इसलिए नहीं पूछती क्योंकि आपने वैसे रिलेशन नहीं बना रखे उससे, या ये कहा जाए कि आपके, आ, आपको, आ, कई, ये भी हो सकता है कि आपकी वाइफ आपको बहुत ज़्यादा टोकती हो, कई बार ऐसे भी केसेस आते हैं, या आप उससे बोर हो गए।
या आप उससे बोर हो गए हो।
एक बोर जो वर्ड होता है कि आप बोर हो गए हो कि रोज तो जो है वो वो गए वही सेम चीज़, क्या करें अब।
उब गए हैं, वही सेम चीज़ वही।
और ये, ये डिस, ये हम इसलिए डिस्कस कर रहे हैं कि ये डिसऑर्डर स्टार्ट कहाँ से होता है। मतलब देखिए जब आपका घर में मैं अकेला फील करने लगा, मेरा टॉक्सिक रिलेशन चल रहा है, फिर मैं किसी ना देखिए लोग शराब को, दारू शराब पीना शुरू कर देते हैं, जो मतलब कोई नशा शुरू कर देते हैं, तो बहुत चीज़ें होती हैं कि अरे मुझे इससे बाहर आना है, मुझे अपना कहीं ध्यान, हाँ मुझे अपना कहीं ध्यान कहीं और केंद्रित करना है, तो उस समय हम अपने माइंड को डाइवर्ट करने को इन सब चीज़ों में चले जाते हैं।
ब्रेकअप के बाद।
तो देखिए स्टार्ट होता है ये हमारे सराउंडिंग से। अगर आप, हाँ हमारे घर से शुरू होती है, हम बोला जाता है ना हर छोटी मोटी चीज़ें हमारे घर से शुरू होती है।
घर से शुरू होता है।
हम्म।
तो आप घर में वैसा अगर कोई बच्चा अकेला है, दिन भर मोबाइल में बैठा है, उसे कोई बात करने वाला है कुछ नहीं, अगर वो ऐसी चीज़ें देख लेगा तो उसमें और चलता जाएगा।
और उसके बाद आप उस बच्चे को डांटे जा रहे हैं, आप उसको प्यार नहीं कर रहे हैं, आप उसको बिल्कुल ऐसा इग्नोरेंट जो है वो फील कर रहा है, तो धीरे-धीरे वो बाहर प्यार ढूंढेगा, और जब वो बाहर प्यार ढूंढेगा तो सब हरकतें करेगा, साफ सी बात है। लेकिन सवाल ये उठता है कि कितना जस्टिफाइड है बाहर का प्यार। और मेरे तो कई ऐसे दोस्त हैं, मैं उनसे पूछता हूँ कि भाई आपने एक्स्ट्रा मैरिटल किया? हाँ किया।
कहता है मैंने कहा कितनी लड़कियों से प्यार होगा? कहता है मेरे को तो हर लड़की से प्यार हो जाता है। कोई ऐसे भी हैं।
आप, आप व्यूअर्स,
मतलब उनको प्यार की उनकी डेफिनेशन ही बड़ी अजीब सी लगती है कि ऐसे कैसे हो सकता है आपको हर लड़की से प्यार?
हाँ,
भाई को, कोई तो ऐसी लड़की होगी जो आपको बुरी लगती होगी। कहते हाँ।
सर वो प्यार नहीं होता, मतलब एक वक्त की आदत होती है किसी के साथ, वो फिर बदल जाती है, तो वो आदत वाली बात है, वरना प्यार व्यार मुझे नहीं लगता कि कुछ है।
हम्म।
सबका सबका अलग अपना अपना मानना है। स- प्यार तो है कहीं ना कहीं, बहुत लोगों को प्यार हुआ है, बहुत लोगों की लाइफ अच्छी चल रही है।
तो मैं चाहता हूँ व्यूअर्स आप खुलकर इस पर, इस मुद्दे पर खुलकर बोलिए। बिल्कुल, क्या जो हमने बात की, क्या वो बात बेसिर पैर की है? क्या जो व्यूअर्स का ये कहना चाहेंगे कि हम ये टॉपिक क्यों डिस्कस कर रहे हैं? देखिए, ये टॉपिक इसलिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि क्राइम आपके दिमाग से शुरू होता है। और ये शम्स सर ने भी कहा था, मुझे अच्छी तरह याद है कि पहला जो क्राइम होता है वो आपके दिमाग से शुरू होता है और उसके बाद आप वो क्राइम आगे कमिट करते हैं।
याद है,
तो कहने का मतलब यह है कि अगर आपने माइंड को कंट्रोल किया तो सारी चीज़ें कंट्रोल होती है। लेकिन इसमें कई सारे क्लॉजेज भी हैं, कई सारी परिस्थितियाँ भी हैं, कई सारी चीज़ें भी हैं। हम इस मुद्दे को और आगे डिस्कस करना चाहते हैं। हम आपके व्यूज़ का इंतज़ार करेंगे कि आपको जो हमने डिस्कस किया, आपका इस पर क्या व्यू पॉइंट है, क्या हमने जो बातें की ऐसा होता नहीं है, कैसे इसको दूर किया जाए, कैसे when women man जिसको मैं डिस्क्राइब कर रहा हूँ वो बना जाए, कैसे जो है वो आप नज़र अपनी ठीक की जाए, जो गंदी नज़र जिसको कहते हैं उसको बिल्कुल साफ की जाए, कैसे आप अपने परिवार को ज़्यादा प्यार करें, अपनी पत्नी को ज़्यादा प्यार करें, अपने बच्चों को ज़्यादा प्यार करें, कैसे एक्स्ट्रा मैरिटल को भूल जाएं, कैसे शादी से पहले आप जो है तो भी एक लड़की को करें, ये जो पाँच छह लड़कियों का कॉन्सेप्ट है वो बंद कर दें, और कैसे लड़कियां भी सुधरें। मैं ये नहीं कह रहा कि सिर्फ लड़के ऐसे हैं, लड़कियां भी ऑब्वियसली कई सारी आ,
बराबर रेशियो में है।
बराबर बराबर रेशियो है, मतलब हम ऐसा जज नहीं कर सकते जेंडर के हिसाब से, लेकिन दोनों केसेस में दोनों जगह इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है सेक्सुअल। अगर आपके साथ हाइपर सेक्सुअल डिसऑर्डर है तो उस पर आप कितना बात कर पा रहे हैं, अपनी चीज़ें कैसे खुद समझना बहुत ज़रूरी है। आप दूसरों को ना बता पा रहे, आपके अंदर वो कोई नहीं बता पाता, मतलब ये केसेस तो बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन अगर आपको कोई भी स्टेज में समझ रहा है कि ये डिसऑर्डर मेरे साथ है तो मैं उससे ओवरकम कैसे हूँ। इंटरनेट पे बहुत सारे, बहुत सारी चीज़ें
क्योंकि इसके इसके रिएक्शन क्या होते हैं, जब आपको नहीं मिलता आप क्राइम करते हैं। इसके दूसरे भी रिएक्शन है, जब आपको नहीं मिलता आप क्राइम नहीं करते, लेकिन जो मिडल में जो परिस्थिति पैदा होती है वो कहीं ना कहीं ऑब्वियसली मैं ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगा, मेडिसिन से रिलेटेड है। आपको जो है वो जिसको एक तरह से कहा जाता है कि डिस्चार्ज जो है वो प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, ये कई लोगों को मैं हमने सुना है।
बहुत बहुत बहुत
तो ये सब चीज़ें ऐसी हैं जो अननेचुरल है, ये नेचुरल नहीं है सारी चीज़ें। तो इनसे बचने के लिए ऑब्वियसली आप डॉक्टर की सलाह भी ले सकते हैं। लेकिन सबसे बढ़िया इसमें सब जो चीज़ है, आ, मैं चाहता हूँ व्यूअर्स आप खुलकर इसमें बोलें कैसे इसको दूर किया जाए, क्योंकि आपकी लाइफ अच्छी होनी चाहिए, पवित्र होनी चाहिए, प्योर होनी चाहिए, और आप जो है ये ना कहें कि ये तो यार एक दुनिया का दस्तूर है, मेंस आर मेन, जो एक बोला जाता है ना कि आदमी कभी बदल नहीं सकता, ये ये तो नॉर्मल है।
बहुत लोग तो इसे डिसऑर्डर नहीं मानते, बोलते हैं कि यार मेरी तो कैपेसिटी है, मेरी तो हाँ मैं तो मैं तो इतना कैपेबल हूँ।
हाँ, और कहते हैं नॉर्मल है भाई ये तो। कई लोग इसको बड़े ना ये तो नॉर्मल है यार, इसमें क्या है यार, ये क्या डिस्कस करने वाली बात है, इसके साथ साथ हम पचास चीज़ें भी तो कर रहे हैं, आप वो तो डिस्कस नहीं कर रहे, मेरी इतनी वेल्थ हो गई है, इतनी मेरी प्रॉस्पेरिटी, आप वो तो डिस्कस नहीं कर रहे, आपको यही टॉपिक मिला डिस्कस करने के लिए।
हाँ, लेकिन नहीं, अगर आप, आप, आप।
तो देखिए ये तो डिसऑर्डर भी है, इसलिए हम इसको डिस्कस कर रहे हैं। खैर अपने व्यूज़ ज़्यादा से ज़्यादा दीजिए, तभी हम इस टॉपिक को आगे कंटिन्यू करेंगे। धन्यवाद दोस्तों।